हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में नेट ब्लाउज़ का डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। 36 साइज़ में मैं इसे बना रही हूँ। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग डीप नेक का मेज़रमेंट लीजिएगा। तो चलिए कटिंग शुरू करते हैं। सबसे पहले अस्तर के कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करके रखेंगे। मैं इसमें दो अस्तर लगा रही हूँ, एक शॉर्टन का और एक सिंपल कॉटन का। तो सबसे पहले कॉटन वाले अस्तर पे हमने टोटल लंबाई रखी है मैंने यहाँ पर साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है। थर्टी सिक्स साइज़ में डीप नेक के अकॉर्डिंग शोल्डर रखे हैं साढ़े पाँच इंच, आर्म होल लिए हैं पौना छः इंच। इस तरीके से मैंने यहाँ पर शोल्डर और आर्म होल की मार्किंग कर ली है। चेस्ट का चौथा भाग यहाँ पर लेंगे नौ इंच और डेढ़ इंच का एक्स्ट्रा रखा है मार्जिन। मार्जिन आप चाहें तो दो इंच भी ले सकते हैं। आधा इंच बाहर की तरफ लेते हुए तिरछी लाइन बनाएंगे और बाहर वाली लाइन से आर्म होल का शेप देंगे। कमर का मेजरमेंट लेंगे, कमर तीस इंच है, उसका चौथा भाग लेंगे साढ़े सात इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है कमर की प्लेट्स के लिए। मार्किंग पूरा करने के बाद अब हमने इसे कटिंग कर लेना है इस तरीके से। कटिंग मैंने यहाँ पर कर लिया है और अब मैं इसे शॉर्टन वाले कपड़े पर कट कर रही हूँ। इस तरीके से इसे डबल फोल्ड करेंगे और शॉर्टन के स्तर पर भी कटिंग कर लेंगे। शॉर्टन फैब्रिक पर कट करने के बाद अब मैं इसे नेट के कपड़े पर कट कर रही हूँ। तो नेट में जो साइड में पट्टी थी प्लेन, उसे मैंने कट करके निकाल दिया है और अब मैं यहाँ पर अच्छे से इसे बराबर करके चेक कर रही हूँ कि किस तरफ से अच्छे से कपड़ा निकल रहा है, किस तरफ से हमारा कपड़ा बच रहा है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर इसे कट करेंगे। सभी पार्ट देखिए मैंने कटिंग कर लिए हैं। अब हम लेंगे गले का मेज़रमेंट। गले की विड्थ रखी है मैंने यहाँ पर 2.5 इंच, ढाई इंच पर मार्क किया है। गले की लंबाई रखी है साढ़े नौ इंच और यहाँ पर मैंने एक बॉक्स बना लिया है। नीचे से नेक विड्थ रखी है तीन। स्क्वायर नेक बनाने के बाद अब हमने यहाँ पर राउंड शेप दे देना है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर राउंड शेप बना लिया है। बाहर की तरफ एक डिज़ाइन ड्रॉ करेंगे। तो बाहर की तरफ से मैं यहाँ पर मार्क कर रही हूँ पौना दो इंच बाहर की तरफ, 1.75 इंच। ये डिज़ाइन बनेगा अस्तर वाले नेक पर। और गले की टोटल लंबाई मैंने 11 इंच पर, 11 से साढ़े ग्यारह इंच पर मार्क किया है। आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। नीचे से नेक विड्थ रखा है साढ़े चार इंच।
तो बाहर वाला नेक हमें कुछ इस तरीके से डिज़ाइन बनाना है। आप अपनी पसंद से भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पर ये डिज़ाइन यहाँ पर ड्रॉ कर रही हूँ। सिंपल मैंने यहाँ पर इस तरीके से राउंड राउंड बना दिया है। तो नेट में से जब ये डिज़ाइन दिखता है तो बहुत ही सुंदर लुक आता है। ट्रांसपेरेंट जो फैब्रिक होता है इस तरीके का डिज़ाइन आप इस तरीके से बना सकते हैं। बाहर वाले नेक को भी मैंने कटिंग कर दिया है। जो अस्तर वाला कपड़े पर मैंने कट किया है राउंड नेक, इसे अभी हमने साइड में रख लेना है। ये देखिए अच्छे से मैंने यहाँ पर गले की कटिंग कर ली है। अब मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ पेपर पेस्टिंग का। तो पेपर पेस्टिंग लेंगे, पेपर पेस्टिंग को डबल फोल्ड करके रख लेना है और गले को मार्क करना है। पेपर पेस्टिंग लगाएंगे तो इसमें अच्छी फिनिशिंग आएगी। अगर आपके पास नहीं होता है तो आप अस्तर के कपड़े के साथ ही इसे पलट लीजिएगा। एज it is गले को मार्क करने के बाद थोड़ा सा पेपर पेस्टिंग हमने बाहर की तरफ से बढ़ाते हुए इसे कटिंग कर लेना है। अब मैं इसे एक अलग से कपड़े पर नहीं अटैच कर रही हूँ, मैं यहाँ पर जो अस्तर वाला कपड़ा है उसी के ऊपर अटैच कर रही हूँ। तो पहले यहाँ पर अच्छे से बराबर करेंगे, इसे सेट करते हुए हमने पिन लगा देनी है। आप चाहें तो इसे प्रेस के साथ कपड़े के ऊपर चिपका भी सकते हैं, ये कपड़े पर पेस्ट हो जाता है पेपर पेस्टिंग। अच्छे से मैंने देखिए गले के ऊपर इसे लगाते हुए पिन लगा दिया है, बिल्कुल फिनिशिंग के साथ रखना है। और अब हम करेंगे इसकी स्टिचिंग। तो सबसे पहले हमें गले पर सिलाई लगानी है। ये देखिए इस तरीके से रखेंगे और पेपर पेस्टिंग के साथ साथ हमने सिलाई लगानी है। बिल्कुल कॉर्नर की सिलाई लगाएंगे। ये देखिए सिलाई मैंने लगा दी है और अब एक सिलाई बाहर की तरफ से भी लगाएंगे ताकि पेपर पेस्टिंग अस्तर के कपड़े के साथ अच्छे से अटैच हो जाए। अब बीच में से जो पेपर पेस्टिंग है इसे अस्तर के बराबर से हमने कट करना है। तो इस तरीके से देखिए मैं इसे कट कर रही हूँ। अब इसे अस्तर के साथ अटैच करने के लिए नीचे मैंने शॉर्टन फैब्रिक को सीधा रखा है और अस्तर वाले कपड़े को इस तरीके से रखेंगे। पेपर पेस्टिंग वाला भाग ऊपर की तरफ रखते हुए हमने पिन लगा लेना है। तो यहाँ पर मैं स्टिचिंग कर रही हूँ एक पैर का मार्जिन कवर करते हुए, बिल्कुल फिनिशिंग से करेंगे क्योंकि शॉर्टन फैब्रिक को स्टिचिंग करने में थोड़ा प्रॉब्लम आता है। तो अंदर की तरफ सल ना आए इस बात का ध्यान रखते हुए मैं यहाँ पर इसका स्टिचिंग कर रही हूँ। मैंने यहाँ पर शॉर्टन फैब्रिक लिया है, आप चाहें तो एक कॉटन का अस्तर और ले सकते हैं। अगर शॉर्टन अस्तर आपको नहीं लगाना है तो आप नेट में दो अस्तर लगा सकते हैं सिंपल कॉटन के। गले के शेप के हिसाब से मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे पूरा कर दिया है और अब मैं यहाँ पर एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर रही हूँ। तो एक पैर का मार्जिन कवर करते हुए बाकी सारा फैब्रिक मैंने यहाँ पर कटिंग कर दिया है।
और पूरे ही गले पर छोटे छोटे कट लगाएंगे। तो इस तरीके से कट लगाकर इसे कंप्लीट कर देंगे और फिर इसे पलट लेंगे। हाथों के साथ फैब्रिक को बाहर की तरफ निकालते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। ये देखिए, इस तरीके से मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दिया है। फिनिशिंग करने के बाद अब मैं यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ, तो मैं अस्तर वाली तरफ से लगा रही हूँ ताकि कपड़े को बाहर की तरफ निकालते जाएं और सिलाई लगाते जाएं। ये देखिए, मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे पूरा कर दिया है। अब मैं बाहर की तरफ से सिलाई लगा रही हूँ इस पर। ये देखिए, इस तरीके से सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेंगे और जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे कट करके निकाल देंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके मैंने यहाँ पर फिनिशिंग कर दी है। अब मैं नेट वाला फैब्रिक इसके ऊपर सीधा ऊपर से सीधा करके रख रही हूँ और अच्छे से हमने यहाँ पर पिन लगा देनी है। पिन लगाने के बाद अब करेंगे इसकी सिलाई। तो नेट के बराबर इसे अटैच करते हुए हमने सिलाई लगा देनी है। चारों तरफ से सिलाई लगाकर अच्छे से नेट के कपड़े को अस्तर के साथ अटैच करेंगे। अब देखिए, जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है नेट का उसे कट कर रही हूँ मैं। बराबर से कट करके अस्तर के बराबर हमने कर लेना है इसे। कटिंग करने के बाद अब हमें इसे डबल फोल्ड करना है। डबल फोल्ड करके रख लेंगे इस तरीके से और अच्छे से पिन लगा देंगे। पिन लगाने के बाद जो मैंने गला कट किया था अस्तर के कपड़े के ऊपर, उसके बराबर से इसे रखेंगे और एज it is गले को कट कर देंगे। प्रॉपर नेक यहाँ पर कटिंग हो जाएगा। गला मेरा राउंड में कट हो चुका है। आपको जितना भी इसे डीप करना है वो आप कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। मैंने यहाँ पर अस्तर पे इसे कम ही रखा है। अब बीच में से जो गला का कपड़ा निकला था शॉर्टन कपड़े पे, उसी से मैं यहाँ पर इसका नेक बना रही हूँ। आप कॉटन अस्तर से भी बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर सवा एक इंच की पट्टी कट की है। इससे मैंने डबल फोल्ड पहले क्रॉस में कटिंग किया है, फिर इसे जोड़ दिया है और फिर डबल फोल्ड करते हुए एक सिलाई लगा देंगे ताकि ये लगाने में इजी रहे। डबल फोल्ड करते हुए मैंने एक सिलाई लगा दी है। पट्टी पे अच्छे से फिनिशिंग करेंगे और अब इसे अटैच कर देंगे। तो यहाँ पर हमने एक पैर का मार्जिन कवर करते हुए पट्टी को गले के साथ साथ अटैच कर देना है। खींचना बिल्कुल भी नहीं है, ना ही पट्टी को और ना ही नेट को। बराबर से रखते हुए स्टिच करेंगे।
तो देखिए स्टिचिंग मैंने कर दी है पट्टी की और एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेंगे। अब हमने पट्टी को कर लेना है अंदर की तरफ फोल्ड और एक सिलाई ऊपर फिनिशिंग के साथ लगा देनी है। गला भी बन गया है बिल्कुल फिनिशिंग के साथ और अब हमने सेंटर में एक छोटा कट लगाना है। सेंटर से थोड़ी दूरी पे कपड़े को फोल्ड करेंगे। अगर हमारा गला डिज़ाइन वाला होता है या डीप होता है तो प्लेट्स हमें एडजस्ट करते हुए ही लगानी होती है। तो सेंटर से कपड़े को थोड़ी दूरी पे मैंने फोल्ड किया है और प्लेट्स लगाई है चार इंच की लंबाई में। नीचे से आधा इंच का मार्जिन कवर करते हुए हमने सिलाई लगानी है इस तरीके से। सिलाई मैंने लगा दी है। फिर एक सिलाई कपड़े को इस तरफ करते हुए कपड़े के ऊपर लगाएंगे। फिर हमने कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है और एक सिलाई ऊपर फिनिशिंग के साथ लगा देनी है। सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है। अब पैटर्न को साइड में रखेंगे। अब मैंने अस्तर का एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है और मैं इसे इस तरीके से फोल्ड कर रही हूँ और इसे बिल्कुल गोलाई में कट कर लेंगे। तो इसका हमें बो बनाना है। बो बनाने के लिए यहाँ पर देखिए मैंने इसे इसका सर्कल पैटर्न कट किया है और अब मैंने इसे शॉर्टन कपड़े पर भी कटिंग कर लिया है और नेट का जो गले का फैब्रिक निकला था तो ये जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक निकला था उसी में से मैं इस डिज़ाइन को तैयार कर रही हूँ। शॉर्टन कपड़े को नीचे की तरफ सीधा रखेंगे, इसके साथ हमने नेट को स्टिच करना है। और ये बो का साइज़ थोड़ा बड़ा लग रहा था मुझे तो मैंने इसे थोड़ा कट कर दिया है गोलाई में। अब इसे सिलाई लगा देंगे। तो नीचे हमने रखना है नेट वाला कपड़ा और अस्तर वाले कपड़े के साथ इसे गोलाई में स्टिच कर देंगे। साइड में से एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने कटिंग करके निकाल दिया है। बीच में से एक्स्ट्रा फैब्रिक को साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद अब हमने सेंटर में एक छोटा कट लगाकर इसे पलट के सीधा कर लेना है। तो इस पैटर्न को पलट के सीधा करेंगे, हाथों से कपड़े को बाहर की तरफ निकाल देंगे, एक बार अच्छे से फिनिशिंग कर देंगे। ये देखिए पेंसिल से मैं इसका कपड़ा बाहर की तरफ निकाल रही हूँ और अब हमने एक कॉर्नर की सिलाई लगा देनी है ताकि पैटर्न अच्छे से बैठ जाए। सिलाई मैंने लगा दी है। अब मैं इसके सेंटर में मार्किंग कर रही हूँ चौक से और अच्छे से बराबर से इसे इस तरीके से प्लेट्स बनाते हुए सिलाई लगा देंगे। आप चाहें तो सुई धागे से भी कर सकते हैं। ये देखिए तो मैंने यहाँ पर इसे स्टिच कर दिया है और इसके बाद इसके ऊपर मैं एक पट्टी लगाऊंगी। तो पट्टी मैंने शॉर्टन की ही कट की है।
सेफ्टी पिन की मदद से पट्टी को पलट के सीधा कर लेंगे इस तरीके से। ये बाहर की तरफ आ गई है। पट्टी को अब यहाँ पर रखेंगे और इस तरीके से पकड़ते हुए स्टिच कर देंगे, यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। सिलाई मैंने लगा दी है और ये बहुत बन के रेडी हो गया है, ये देखिए। और इसके नीचे मैं बेल्ट बनाकर भी लगा रही हूँ, तो बेल्ट भी मैं एक्स्ट्रा कपड़े में से ही जो बचा था, साइड से जो प्लेन फैब्रिक निकाला था मैंने, उसी का मैं बेल्ट बना रही हूँ। तो बेल्ट की लंबाई चौड़ाई आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से नीचे से तिरछा सिलाई लेते हुए हमने सिलाई लगानी है, फिर इसे पलट के सीधा कर लेंगे, कॉर्नर से अच्छे से निकाल लेंगे। दूसरा वाला बेल्ट भी इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। दोनों बेल्ट को साथ में बराबर से रखते हुए स्टिच कर देंगे। ये पैटर्न तैयार हो गए हैं और अब हमने अपने ब्लाउज़ का सेंटर मार्क कर लेना है। सेंटर मार्क करने के बाद बेल्ट को यहाँ पर अटैच कर देंगे इस तरीके से और इसके ऊपर बो को लगा लेंगे सुई धागे से और ये डिज़ाइन बनके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का मेरा ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।